जहां रहेगा वहीं रौसनी लुटाएगा किसी चराक का अपना मका नहीं होता जी हां हम बात कर रहे हैं भारतिय जन्ता पार्टी के सह संस्थापक भारत रत्न स्री लालकिशन अडवानी जी के बारी में लालकेशन अडवानी जी सबसे लंबे सबें तक सेवा में रहने वाले ग्रह मंत्री हैं लालकेशन अडवानी जी की गिंती राजनीती के सबसे लोगप्रिये नेताओं में होती है जनता का इतना इसने प्राप्त करने वाले विल्ले ही होते हैं अडवानी जी का जनम आठ नवंबर 1927 को विटिस भारत के करांची सहर में हुआ विवाजन के समय वै पलाइन करकर मुंबई में बस गए 1929 में अडवानी जी भारतिय जनसंग के सदस्य बने जिसकी स्थापना स्यामा प्रसाद मुखर जी जी ने की अडवानी जी हर कार्य को बेहत चाओ से करते थे 1970 में वैं पहली बार राजसवा सदस्य बने और 1989 तक लगातार चार कार्यकाल तक इस पद पर सेवा में रहे 1989 में वैं पहली बार लोकसवा के लिए चुने गए इसके बाद उन्होंने साथ कार्यकालों तक संसद में अपनी सेवाएं दी 1998 से 2004 तक भारत के ग्रह मंत्री रहे आज भारतिय जन्ता पार्टी जिस मुकाम पर है उसमें लालकिष्ण अडवानी जी का बड़ा हाथ है उनका विवाह कमला अडवानी जी से 1965 में हुआ 2024 में भारत सरकार ने उन्हें सर्वोच नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित करने का नेड़ा लिया 2015 में उन्हें दुतिय सर्वोच नागरिक सम्मान पदम भूशन से सम्मानित किया जा चुका है लाल किश्न अडवानी और अटल बहारी बाचपे की जोड़ी बड़ी लोग प्रिये थी उन्होंने आपसी सावंजस्य से भारत के लिए जो कारे किये हैं उसके लिए भारत का हर वासी उनका सदेव रिणी रहीगा चैहिंद